हेलो दोस्त, हमारे यूट्यूब चैनल का स्वागत है। इस वीडियो के माध्यम से हम लोग जानेंगे कि जो दीक्षा ऐप है, दीक्षा ऐप पर हम लोग Assignment कैसे भेजेंगे, Assignment को कैसे हम लिखेंगे और उसमें क्या क्या डाटा भरना है और क्वेश्चन कैसे लिखने हैं और किस ईमेल आईडी पर भेजने हैं और अपने मोबाइल से कैसे Send करें, इन सभी के बारे में हम लोग इस वीडियो में चर्चा करेंगे। ठीक है दोस्तों, इन सभी को एक साथ हम बताएंगे और एक ही वीडियो में सब क्लियर कर देंगे कि आपको कैसे भेजना है और कैसे नहीं भेजना है। ठीक है, यदि आपको सभी के आंसर चाहिए तो मेरी टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर लें और मेरे चैनल को subscribe कर लेंगे और बेल आइकन को दबा लेंगे। ठीक है, मैं अपने टेलीग्राम पर सारे जितने भी Assignment इसके हैं, दीक्षा App के सभी Assignment उस पर डालेंगे। मैं लिंक, टेलीग्राम का लिंक अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल देंगे, आप लोग वहाँ से चेक कर लीजिएगा और वहाँ पर जाके हमारा नोट्स चेक कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो आइए अब स्टार्ट करते हैं। देखिए, हम एक चीज़ें बताता हूँ आपको कि पिछले वीडियो हमने दीक्षा App को रजिस्ट्रेशन करना और जो सब्जेक्ट है आपका, जो विषय है, विषय को कैसे ऐड करें, उस पर कैसे हम लॉगिन करेंगे, आईडी पासवर्ड कैसे बनाएंगे, इन सभी के बारे में हम लोग चर्चा कर चुके थे। तो इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि हम लोग Assignment को कैसे बनाएंगे, Assignment कैसे भेजेंगे। और फिर दोस्तों आइए अब देखते हैं। सबसे पहले क्या करिएगा आप, देखिए आप क्या करिएगा, अपना दीक्षा App लॉगिन करिएगा, जो आपका आईडी पासवर्ड पहले बनाए होंगे, यदि जो नहीं बनाए हैं वो आप मेरे डिस्क्रिप्शन में जाके देख के बना सकते हैं। ठीक दोस्तों, तो सबसे पहले क्या करिएगा, जहां कोर्स लिखा हुआ है इसे ऐप को ओपन करिएगा। इस तरह ओपन कर डैशबोर्ड खुलेगा। खुलने के बाद क्या करिएगा आप लोग, देखिए यहाँ पर कोर्स लिखा हुआ है, जहाँ कोर्स लिखा हुआ है वहाँ पर आप क्या करिएगा, click करिएगा। click करने के बाद देखिए आप लोग का इस तरह से डैशबोर्ड खुल के आएगा। देखिए यहाँ पर आपका तीनों सब्जेक्ट जो लॉगिन किए रहेंगे, जो आप लोग आईडी पासवर्ड बनाए रहेंगे, तो आपको यहाँ पर कंप्यूटर और कंप्यूटर और इंक्लूसिव मतलब समावेशी और तीसरा फिजिकल, तीनों आपका ऊपर शो कर देगा और एक एक को करके आपको पढ़ाई करना है। इसका लास्ट डेट आपको जो देगा नीचे दिया रहेगा कि आपको 31 दिसंबर तक कंप्लीट करना है। ठीक है, तो सबसे पहले क्या करिएगा, इसमें जहां पर दिखा है कंप्यूटर, देखिए कंप्यूटर सेमेस्टर थर्ड, दोस्त तृतीय सेमेस्टर का जो पेपर है कंप्यूटर का, उसको आप मॉड्यूल यहाँ से पढ़ सकते हैं। ठीक है, उसके बाद समावेशी का इंक्लूसिव का है वो क्या करेंगे, सेकंड वाला करेंगे। उसका थर्ड वाला जो है फिजिकल एजुकेशन का है, उसको थर्ड वाले पे click करेंगे। ठीक है, हम एक एक करके आपको बताते हैं कि कैसे होगा, इसका Assignment कैसे लिखेंगे और कैसे भेजेंगे। ठीक है दोस्तों, आइए देखते हैं। सबसे पहले क्या करेंगे हम लोग, कंप्यूटर सेमेस्टर पर click करिएगा। click करने के बाद देखिए इस तरह से आपका डैशबोर्ड खुल के आएगा। ठीक है, देखिए यहाँ पर लिखा है कि सीखने का, देखिए सीखना जारी रखें। सीखना जारी मतलब यह है कि जितने मॉड्यूल आपके दिए हुए हैं, जो कंप्यूटर का मॉड्यूल होता है, जैसे मतलब unit one, unit two, unit three, उसके जो मॉड्यूल होते हैं आपको हंड्रेड परसेंट कंप्लीट करना पड़ेगा। देखिए यहाँ पर क्या है, thirty five percent, thirty seven percent हमने कंप्लीट किया है और और जितना बाकी हंड्रेड परसेंट में उसको हम लोग कंप्लीट करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, जि-, जितनी बार हम लोग यूनिट पढ़ेंगे, जैसे मान लीजिए एक यूनिट पढ़े तो उसका Assignment हमको क्या करना है, भेज देना है। किसको भेजना है, इन सर्विस ट्रेनिंग Assignment को भेज देना है। ए एस सी आर टी की एक जीमेल आई डी है, इस जीमेल आई डी पर आप लोग को अपना Assignment क्या करना है, फोटो खींचना है। फोटो खींचकर या फिर उसको पीडीएफ में कन्वर्ट कर लीजिए, ज़्यादा पेज है तो, नहीं तो आप फोटो में भी आप क्या कर सकते हैं, भेज सकते हैं। ठीक है, यदि पीडीएफ भेजना है पीडीएफ में भी बताएंगे, और आप लोग को क्या करेंगे, इमेज में जो भेजना है जेपीजी फाइल में, उसको ही मैं बता दूंगा। ठीक है दोस्तों, तो आइए अब देखते हैं कि इसमें कोर्स कैसे पता चलेगा कि आप कितना कंप्लीट किए हैं और कैसे कंप्लीट किए हैं। देखिए सबसे पहले क्या करिएगा, यहाँ पर लिखा होगा, देखिए हम बताते हैं आपको, देखिए आईसीटी इन एजुकेशन, ठीक है, मतलब जो हम लोग का सब्जेक्ट है कंप्यूटर का, इसको जब क्लिक करेंगे तो सारा मॉड्यूल आपका खुल के आ जाएगा। खुलने के बाद आप कितना कंप्लीट किए हैं, Assignment कौन सा भेजना है और कैसे भेजना है, इसमें सब दिखा देगा आपको। देखिए मैं आपको दिखाता हूँ क्लिक करके। देखिए आईसीटी इन एजुकेशन में क्लिक किए, इस पर क्लिक क्लिक करने के बाद देखिए पहला जो मॉड्यूल है, देखिए पहला जो पार्ट है वो क्या है, computer R M R C T. ठीक है, ये पहला पार्ट है, यूनिट फर्स्ट का है। यूनिट फर्स्ट मतलब ये है आईसीटी इन एजुकेशन। ठीक है, देखिए दूसरा क्या है, दूसरा है computer R M I I C T, जो पार्ट टू है। ये आप लोग को पढ़ना है, आपको पीडीएफ मिलेगा या वीडियो मिलेगा, उसको पढ़ना है। लेकिन इसमें क्या हमारा सब क्या है, पीपीटी फाइल में है, मतलब पीडीएफ फाइल में है, उसको हम लोग पढ़ के क्या करना है, Assignment करना है। और तीसरा क्या दिया है, computer R M I C T D L Ed third semester part third. अब देखिए जो ये तीनों कंप्लीट हो चुका है मेरा, अब क्या करेंगे, एक एक का करके, देखिए एक एक का करके हमको क्या करना है, Assignment करना है। देखिए नीचे लिखा हुआ है कि computer Assignment ICT DElEd semester third part one. देखिए अब पार्ट वन का था ना ये, पार्ट वन का हमारा क्या है, ये देखिए पार्ट वन का ये है ना, यहाँ पर लिखा हुआ है कि पार्ट वन, पार्ट वन का जो Assignment है अलग अलग पार्ट में हम क्या करेंगे, भेजेंगे। ये देखिए आईसीटी का part one, part two, part three, तीन पार्ट में आपका डिवाइड है। ठीक है, पार्ट देखिए मैं आपको दिखाता हूँ पार्ट टू, देखिए पार्ट वन, पार्ट टू अभी देखिए आया नहीं है, पार्ट टू पार्ट थ्री अभी आ जाएगा आपका। ठीक है दोस्तों, अब देखिए आगे कैसे करना है मैं बता रहा हूँ। देखिए अब देखिए अब Assignment कैसे करेंगे, Assignment करना सिखाते हैं आपको। देखिए यहाँ पर हुआ ना पार्ट वन है, अब देखिए नीचे लिखा हुआ है क्या, देखिए पढ़िए इसको ध्यान से, computer Assignment ICT DElEd third semester part one. अब देखिए इसको खोलिएगा, देखिए इसको पहला खोलिएगा, देखिए पहला पढ़ चुके हैं तो पहले का Assignment करना शुरू करिएगा। ठीक है, पहला Assignment करिएगा, यहाँ से देखिए इसको क्लिक करिएगा, क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ से क्या कर रहा है, चलाएं, इसको क्लिक करिएगा, जहाँ चलाए लिखा हुआ है उसको क्लिक करेंगे तो इस तरह से हमारा क्या हो जाएगा, लोडिंग लेगा। लोडिंग लेने के बाद देखिए इस तरह से मेरा डाटा खुल के आएगा। देखिए यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, यूनिट इंट्रोडक्शन ऑफ आईसीटी और यहाँ पर Assignment. देखिए Assignment मेरा कौन सा है, ये पहला Assignment है। आपको कितने Assignment भेजने हैं, एक यूनिट के तीन Assignment भेजने हैं। ठीक है, वो भी अपने जीमेल आईडी से। अब इसको क्या करेंगे, नीचे आएंगे। देखिए नीचे आने के बाद देखिए तीन क्वेश्चन दिया है। Assignment के कितने क्वेश्चन है आपके, तीन क्वेश्चन है।
ठीक है, इन तीन क्वेश्चन को आपको आंसर लिखना है। आंसर लिख के क्या करना है, ईमेल आईडी पर भेज देना है। ठीक है, आपको मैं ऐसे देखो, पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है, शिक्षा में आईसीटी पर एक पोस्टर तैयार करिए। मतलब आईसीटी का शिक्षा पर क्या महत्व चल रहा है उस पर एक पोस्टर, मतलब पोस्टर मतलब एक पेज पर बना दीजिए, व्हाइट पेज पर बना दीजिएगा कि उसके क्या महत्व है, उसके मतलब डायग्राम के टाइप से बनाना है। मैं आपको बना के दिखाता हूँ अभी कि कैसे बनाना है और कैसे एक्सप्लेन करना है और आंसर कैसे लिखना है। दूसरा देखिए क्या कह रहा है, आईसीटी के स्कोप के बारे में बता के, स्कोप मतलब आईसीटी का कहाँ का उपयोग है, मान लीजिए संचार के माध्यम में है, एजुकेशन के माध्यम में है, या फिर नेटवर्किंग के माध्यम में है, या कम्युनिकेशन के माध्यम में है, इन सभी के माध्यम में चर्चा करिएगा अपने विचार में। ऐसा नहीं कि किसी का कॉपी पेस्ट कर दीजिए और उसी का मैं क्या करूँ, भेज दूँ। लेकिन मैं आपको आंसर सभी का दूंगा, अपने टेलीग्राम पर मैं सब भेज दूंगा, आप लोग वहाँ से देख सकते हैं, लेकिन आप अपनी लैंग्वेज में लिखेंगे। ठीक है दोस्तों, तीसरा क्या है, शिक्षा में आईसीटी की आवश्यकता और महत्व को समझाइए। मतलब कह रहा है कि शिक्षा में, जो शिक्षा एजुकेशन में है, इसका क्या महत्व है। देखिए बहुत महत्व होता है। जैसे मान लीजिए स्मार्ट बोर्ड देखें ना, स्मार्ट बोर्ड, जैसे मान लीजिए डिजिटल बोर्ड हो गया, स्मार्ट बोर्ड हो गया और स्मार्ट क्लासेज हो गए, मतलब एक साथ बहुत बच्चे बैठ सकते हैं और मैं प्रोजेक्टर से पढ़ा सकते हैं। इन सब का आईसीटी का महत्व होता है, आईसीटी के थ्रू ही इन सब का पढ़ाई होता है। ठीक है दोस्तों, आइए अब हम देखते हैं कि जो Assignment है लिखेंगे कैसे, किस कॉपी पर लिखना है और नाम कैसे लिखना है, इन सब के बारे में चर्चा करके फिर हम बताएंगे आपको कि Send कैसे करना है। ठीक है दोस्तों, आइए अब देखते हैं। ठीक है दोस्तों, सबसे पहले क्या करिएगा, अपना नाम लिखिएगा, क्या नाम है आपका। नाम लिखने के बाद देखिए आपका डीएलएड कौन सा सेमेस्टर है, तृतीय सेमेस्टर है, और अपना नाम यहाँ पर लिख लीजिएगा। जैसे मेरा, मेरा जो channel है उसका नाम है Vidya Institute Gorakhpur, और अपना नाम लिखिए जो भी नाम हो, और कॉलेज का नाम जरूर लिखिएगा। कॉलेज का नाम आपका क्या है, यदि डाइट से है तो डाइट लिखिएगा, डाइट मेरठ है, गोरखपुर, डाइट बस्ती, कुछ भी हो आप अपने लिखिएगा। लेकिन यदि आपका कॉलेज नाम मान लीजिए विश्वेश्वरैया है, अपेक्स है, या फिर सुभारती है, जो भी है, यहाँ पर क्या करिएगा, अपना कॉलेज का नाम लिख दीजिएगा। उसके बाद क्या करिएगा, विषय लिखना है, विषय जो भी है, कंप्यूटर का है तो कंप्यूटर, यदि समावेशी शिक्षा का कर रहे हैं तो समावेशी शिक्षा या इंक्लूसिव, या फिर शारीरिक शिक्षा का कर रहे हैं, या फिर मतलब फिजिकल एजुकेशन कर रहे हैं, तो यहाँ पर क्या करेंगे, फिजिकल एजुकेशन करेंगे। ठीक है, अब देखिए Assignment अलग अलग करना आपको, Assignment वन अलग, Assignment टू अलग, Assignment थ्री अलग। देखिए Assignment क्या है, एक है, Assignment एक है। अगली बार मैं बताऊंगा Assignment टू के बारे में, फिर बताऊंगा Assignment थ्री के बारे में। आप लोग को बस मेरे टेलीग्राम पर जुड़ जाइएगा, टेलीग्राम पर मैं सब भेजता रहूँगा, आप वहाँ से देखते रहिएगा। मैं बार बार वीडियो नहीं बना सकता क्योंकि वीडियो बनाऊंगा तो बहुत टाइम लगेगा आपको देखने में और आपको भी अच्छा नहीं लगेगा। ठीक है दोस्तों, तो मैं टेलीग्राम पर भेजता रहूँगा, और किसी को कोई प्रॉब्लम है तो कमेंट बॉक्स में जरूर करें। ठीक है दोस्तों, अपनी प्रॉब्लम जरूर शेयर करें कमेंट बॉक्स में, उसी से हम आप लोग को बताएंगे। ठीक है दोस्तों, अब देखिए पहला क्वेश्चन क्या था कि आईसीटी में जो पोस्टर है वो कैसे तैयार करें। पोस्टर तैयार करना था, अब तैयार करने का मैं बता रहा हूँ। देखिए पोस्टर में क्या करना है, देखिए जो हमारे शिक्षा में, देखिए शिक्षा के बारे में पूछा ना, अब पोस्टर बनाना है तो क्या करिएगा, इस तरह से जो रेक्टेंगल फॉर्म में होता है रेक्टेंगल फॉर्म बनाइएगा और उसमें क्या करिएगा, इस तरह से डिजिटल कंटेंट लिख दीजिएगा। डिजिटल कंटेंट में जो आता है उसको कर लीजिएगा, या फिर टीचर ट्रेनिंग, टीचर ट्रेनिंग में जो ट्रेनिंग लेते हैं उसमें क्या करते हैं, उसके बाद लोकल कैपेसिटी जो होता है वो भी, और टेक्नोलॉजी और इंफ्रास्ट्रक्चर, जो ये सभी के जो माध्यम होते हैं वो किसके थ्रू होते हैं, आईसीटी एजुकेशन प्रोग्राम के थ्रू होते हैं। ठीक है दोस्तों, इसमें आपका आ जाएगा, जैसे मान लीजिए स्मार्ट क्लास आ जाएंगे, स्मार्ट क्लास आ जाएंगे, फिर क्या हो, सैटेलाइट के द्वारा जो पढ़ाई होती है, ऑनलाइन क्लासेज चलती हैं कि मान लीजिए लखनऊ बैठे हुए हैं वहाँ से पढ़ा रहे हैं, और आप क्या गोरखपुर से पढ़ रहे हैं या फिर मेरठ से पढ़ रहे हैं या दिल्ली से पढ़ रहे हैं, हर जगह से आप पढ़ सकते हैं। ये किसके थ्रू, आईसीटी नेटवर्क के थ्रू होता है। ठीक है दोस्तों, यही एक पोस्टर तैयार करना है आपको, कुछ इसमें लिखना नहीं है, बस पोस्टर तैयार करके आपको भेजना है। आप लोग अलग अलग तरीके से ही बना सकते हैं, जैसे डिजिटल कंटेंट में आपको देख लीजिए रेडियो हो गया, मोबाइल हो गया, वहाँ बना लीजिएगा। टीचर ट्रेनिंग में आप मतलब किसी टीचर ट्रेनिंग को बना लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद क्या करिएगा, लोकल कैपेसिटी मतलब जो कैपेसिटी होता है, मतलब जैसे मान लीजिए कि कम्युनिकेट करना है, जैसे मान लीजिए कि एक स्कूल से दूसरे स्कूल पर जाते हैं, कम्युनिकेट करते हैं, या फिर नेटवर्क के माध्यम से, जैसे मान लीजिए एक कंप्यूटर जोड़े दूसरे कंप्यूटर से जोड़ दिए, मतलब वो क्या बोलते हैं उसको, रूटर के थ्रू, वाईफाई के थ्रू, ठीक है, उसको हम लोग लोकल कैपेसिटी में जोड़ते हैं। और नेटवर्क एंड इंफ्रास्ट्रक्चर मतलब कैसे बनता है नेटवर्किंग, जैसे टावर और होते हैं ना, उसके थ्रू जो नेटवर्किंग होता है टेक्नोलॉजी, वो टावर बन जाएंगे, टावर के थ्रू हम लोग क्या कनेक्शन सब दिया जाता है, तो वो भी आईसीटी प्रोग्राम के अंतर्गत आता है। ठीक है दोस्तों, तो आईसीटी का बहुत महत्व है, लेकिन इसमें खाली आपको पोस्टर तैयार करना है, कुछ लिखना नहीं है। यदि महत्व बोलता है तब। देखिए अगला क्वेश्चन मैं बताता हूँ, महत्व दिखा दिखा, हाँ देखिए यहाँ पर देखिए है, देखिए नीचे लिखा हुआ है कि शिक्षा में आईसीटी की आवश्यकता। क्वेश्चन नंबर तीसरा पढ़िए, क्वेश्चन नंबर तीसरा आपका जो Assignment है, मतलब पहले Assignment का तीसरा क्वेश्चन, शिक्षा में आईसीटी की आवश्यकता और महत्व को समझाइए। इस महत्व में हम लोग समझा सकते हैं कि टावर का बहुत महत्व है, सूचना का बहुत महत्व है, जो मोबाइल का बहुत महत्व है, और स्मार्ट क्लास का ही बहुत महत्व है। इन सभी के बारे में आप लोग देख सकते हैं। इसका आंसर मैं नहीं लिखा हूँ, मैं टेलीग्राम पर लिख के भेज दूंगा, आप लोग वहाँ से चेक कर सकते हैं। और ये अपने लैंग्वेज आपको लिखना है, ऐसा नहीं कि सब लोग कॉपी पेस्ट करेंगे, कोई नहीं करेगा, वो अपने तरफ से समझेंगे कि क्या होता है क्या नहीं होता है। या फिर आप मॉड्यूल पढ़ लेंगे ना, तो मॉड्यूल पढ़ने के बाद आपको कुछ करने की जरूरत नहीं, अपने आप से लिख सकते हैं। और आपका कंप्यूटर सब्जेक्ट भी तैयार होता रहेगा, समावेशी शिक्षा भी तैयार होता रहेगा। ठीक है दोस्तों, तो आप लोग ऐसे लिख के पीडीएफ बनाइए या फिर इमेज बनाइए। इमेज मतलब आपको फोटो खींच के रखिए और उसका साइज क्या करना है, एक एमबी से कम करना है, ठीक है। साइज रिड्यूस करने के बारे में मैं एक वीडियो बना दूंगा, साइज कैसे रिड्यूस करें या पीडीएफ कैसे बनाएं, उन सब के बारे में हम चर्चा कर लेंगे बाद में, हम उसको वीडियो डाल देंगे अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। ठीक है दोस्तों, तो आइए अब अगले देखें इसको भेजेंगे कैसे, ईमेल आईडी से कैसे भेजना है आप लोग को मैं बताता हूँ। सबसे पहले क्या करिएगा, अपना मोबाइल खोलिएगा। मोबाइल खोलने के बाद देखिए उसमें आपको जीमेल और ईमेल ढूंढना है। जहाँ पर आपका जीमेल या ईमेल लिखे रहेगा वहाँ पर आप click करिएगा। जैसे मैं देखो, देखिए मेरे मोबाइल में जीमेल या ईमेल यहाँ लिखा हुआ है, इसको हम लोग क्या करेंगे, click करेंगे।
क्लिक करने के बाद देखिए हमारा इस तरह का डैशबोर्ड खुलेगा, ठीक है। इसमें आपको क्या करना है, ईमेल या जीमेल भेजने के लिए। देखिए ईमेल जो होता है, जीमेल दोनों एक ही सेम होता है, ठीक है। बस इसके कंटेंट थोड़ा अलग हो, कंटेंट जो होते हैं अलग होते हैं। मैं आप लोग को इसके बारे में बाद में बता दूंगा, लेकिन जो अभी हमारा जो Assignment भेजना है मैं उसके बारे में पहले चर्चा करूंगा, क्योंकि टाइम बहुत लग रहा है, ठीक है दोस्तों। तो आइए देखते हैं। सबसे पहले देखिए यहाँ पर लिखा होगा कंपोज, नीचे लिखा होगा पेंसिल से बना हुआ कंपोज लिखा हुआ। कंपोज का मतलब होता है कि ऐड करना, मतलब किसी को भेजना, कंपोज करना, ठीक है, Send करना होता है, ठीक है। इसको क्या करेंगे, कंपोज करिएगा, मतलब Send करिएगा। देखिए फ्रॉम मतलब होता है कि जहाँ से भेजेंगे, मतलब मैं भेज रहा हूँ तो मैं फ्रॉम हूँ, और किसी को भेज रहा हूँ तो उसको क्या बोलते हैं, टू बोलते हैं, कि उसको मैं भेज रहा हूँ। जैसे क्या किसको भेजना है, SCERT को भेजना है, उसका ईमेल आईडी क्या था, ईमेल आईडी वहाँ पर दिया हुआ होगा। जब आप लोग मॉड्यूल चेक करेंगे तो क्या था, in service, in I N S E R V I C E, in service training, T R A I N I N G, training assignment, A double S I G S I N M E N T, assignment at the rate Gmail dot com, ठीक है। देखिए यदि आप इतना लिखेंगे ना, डायरेक्ट आपका आ जाएगा in service training at the rate Gmail, in service training at the rate Gmail dot com. इसको क्लिक कर लीजिएगा, ऑटोमेटिक आपका देखिए यहाँ शो हो जाएगा। देखिए इन सर्विस ट्रेनिंग Assignment देखिए पूरा शो हो गया आपका जीमेल डॉट कॉम, ठीक दोस्तों। उसके बाद क्या करिएगा, यहाँ पर सब्जेक्ट लिखिएगा। सब्जेक्ट कौन सा आपका है, कंप्यूटर का मैं Assignment कर रहा हूँ तो कंप्यूटर का कर लूँगा, ठीक दोस्तों। उसके बाद क्या करिएगा, इसको कुछ मुझे कंपोज ईमेल में कुछ मत लिखिएगा, ठीक है, छोड़ दीजिए इसको। उसके बाद क्या करिएगा, यहाँ पर देखिए जो बटन बना हुआ है अटैचमेंट का, इसको बोलते हैं अटैचमेंट। देखिए अटैचमेंट बोलते हैं, ठीक है। जिस तरह से बना हुआ देखिए ऐसे ऐसे करके बना होगा, ठीक है, ऐसे ऐसे करके बना होता है, इसको बोलते हैं अटैचमेंट। इसको अटैचमेंट करना, जैसे पीडीएफ हो गया, आपका फोटो हो गया, वीडियो हो गया, या फिर आईडी हो गया, सब इसी से अटैच करते अटैच करते हैं। जो आपके मोबाइल फ़ोन में होता है वहाँ से अटैच करके यहाँ पर लगा देंगे तो आ जाएगा। अभी देखिएगा आप लोग, देखिए इसको क्लिक करिएगा, अटैच फाइल को, अटैच फाइल क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद देखिए इस तरह से आपका डैशबोर्ड खुलेगा, ठीक है। अब देखिए जो आप सेट सेव किए रहेंगे वो रिसेंटली फाइल में आ जाएगा। उसको क्या बोलते हैं, रिसेंटली फाइल। देखिए recently files on your phone, मतलब जो अभी डाटा भी सेव किए रहेंगे वो आपका सबसे ऊपर शो करेगा। देखिए सबसे ऊपर मेरा क्या है, कंप्यूटर आईसीटी Assignment फर्स्ट, क्या है, Assignment फर्स्ट। यहाँ पर देखिए आपका डिटेल देगा, कितने केबी का है, कितने एमबी का है, आपको दिखा देगा। देखिए तीन सौ इक्कीस केबी का है तो तीन सौ इक्कीस केबी का दिखा देगा। उसका देखिए फाइल क्या है, जेपीजी फाइल में, देखिए जेपीजी फाइल में है, जेपीजी इमेज बोलते हैं। यदि आप पीडीएफ में करेंगे तो डायरेक्ट पीडीएफ के नाम से रहेगा, ठीक है। मैं पीडीएफ बनाने के लिए आपको सिखा दूंगा, ठीक है दोस्तों। उसके बाद क्या करिएगा, इसको क्लिक करिएगा।
क्लिक करने के बाद देखिए इस तरह से हमारा क्या आ जाएगा, जेपीजी फ़ाइल यहाँ पर सेव हो जाएगा। उसके बाद देखिए क्या करना है, उसके बाद देखिए यहाँ पर जो तीर बना हुआ है, तीर सब बना हुआ है ना, इसको क्लिक करिएगा। जैसे ही क्लिक करेंगे आप लोग, क्लिक करने के बाद देखिए आप सेंडिंग का ऑप्शन, देखिए यहाँ पर सेंडिंग का सेंट हो गया, सेंड अंडू मतलब अंडू मतलब क्या करेंगे, बैक चले जाएँगे। यदि सेंड नहीं करना तो इसको अंडू कर देंगे तो बैक चले जाएँगे। यहाँ पर सेंडिंग का ऑप्शन कंप्लीट हो गया। आपको चेक करना है कि क्या मेरा Assignment वहाँ पहुँचा है, SCERT तक पहुँचा है कि नहीं, तो इसके लिए मैं दिखा रहा हूँ आपको। देखिए सबसे पहले क्या करिएगा, जहाँ ऊपर देखिए तीन बटन दिया हुआ है ऊपर, ये देखिए तीन लाइन दिया हुआ है, तीन लाइन पर आप क्या करिएगा, क्लिक करिएगा। क्लिक करने के बाद देखिए क्या करिएगा, यहाँ पर लिखा होगा all box primary social promotion, so आप ढूंढिएगा कि सेंट कहाँ लिखा हुआ है। जहाँ पर सेंट लिखा होगा वहाँ पर क्लिक कर लीजिएगा आप लोग। क्लिक करने के बाद देखिए इस तरह से हमारा डैशबोर्ड खुलेगा। डैशबोर्ड खुलने के बाद देखिए आप लोग पहला जो भेजे हैं अभी क्या इन सर्विस ट्रेनिंग Assignment जो भेजे हैं वो खुल के आ जाएगा। देखिए पहला जो ऑप्शन है हमारा यही तो है, यही तो भेजे थे, इसको क्लिक करिएगा। क्लिक करने के बाद देखिए यदि आपका डाटा चला गया होगा तो सेंट में दिखा देगा, यदि नहीं गया होगा तो यहाँ पर क्या आएगा, अनसेंट लिख के आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो आपका डाटा मतलब वहाँ तक पहुँच गया है इन, इन सर्विस ट्रेनिंग तक, और आपको वहाँ तक कंप्लीट पहला ट्रेनिंग कंप्लीट हो चुका है। अब दूसरा Assignment करके भेजना है आपको। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर देखिए जिसको भेजे हैं इसका देखिए ईमेल आईडी यहाँ शो हो जाएगा, in service in service training assignment at the rate Gmail dot com. यही आपका Assignment है, इसी ईमेल आईडी पर आपको भेजना है। आप कहीं लिख लें या फिर कहीं भी देख लें, आपका Assignment SCERT को यही भेजना है। ठीक है दोस्तों, मैं यहाँ पर आप लोग को दिखा दे रहा हूँ, सत्ताईस नवंबर को मैं भेज दिया हूँ, ग्यारह दस पर टाइमिंग सब कुछ दिखा देगा, कब भेजें कब नहीं भेजें, और अगला Assignment भेजेंगे तब भी यही दिखाएगा। ठीक है दोस्तों, आई होप मेरी बात आप लोग को समझ में आ गई हो। तो अब जैसे मैं बताया हूँ वैसे आप लोग कर लीजिए Assignment एक एक करके इकतीस दिसंबर के पहले आप लोग क्या करेंगे, कंप्लीट करना आपको। अभी आप लोग के पास एक महीने का टाइम है, पूरा हंड्रेड परसेंट आपको जो मॉड्यूल है पूरा कंप्लीट करिएगा। कंप्लीट करने के बाद Assignment भेजिएगा। Assignment आप लोग को मेरे टेलीग्राम लिंक पर मिल जाएगा, फिर मेरे टेलीग्राम टेलीग्राम लिंक पर ज्वाइन कर लें, या मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।